जब पहला कंप्यूटर बना था तो वो इतना बड़ा था कि मतलब आप इमेजिन भी नहीं कर सकते, और आज हम अपने हाथों में कंप्यूटर को लेकर घूमते हैं दोस्तों। सो इस सब के पीछे जो कमाल है वो है सेमीकंडक्टर्स का। तो इस कमाल को पढ़ते हैं और सेमीकंडक्टर को सीधे दिमाग में घुसाते हैं। जब हम मटेरियल्स की बात करते हैं तो मटेरियल को अपन तीन कैटेगरी में क्लासिफाई कर सकते हैं। एक होते हैं कंडक्टर। हमारे घर में जितनी भी वायरिंग होती है ना, वो कॉपर या एल्यूमिनियम के वायर यूज करके करते हैं। ये क्या है? कंडक्टर हैं। इनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन का समुद्र है, इतने फ्री इलेक्ट्रॉन है जिसकी कोई लिमिट नहीं है, और इनकी कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है। अगर हम देखें तो जो दूसरी कैटेगरी है, जैसे कि हमसे कहा जाता है जब भी कोई लाइट का काम करो तो स्लीपर्स पहन लिया करो, लकड़ी के ऊपर बैठ के काम करो। क्यों करो? क्योंकि ये इंसुलेटर्स हैं। इंसुलेटर मतलब जिनकी कंडक्टिविटी बहुत ही कम है, ये अपने में से कभी भी इलेक्ट्रॉन को या चार्ज को पास होने नहीं देंगे। और जो हमारे पास हमारे हीरो है ना, जो मूवी के हमारे, वो है सेमीकंडक्टर्स। सेमीकंडक्टर ये कहते हैं कि मेरी कंडक्टिविटी कंडक्टर से तो कम होगी मगर इंसुलेटर से थोड़ी सी ज्यादा होगी। और ये जो कुछ है ना, इस कुछ के चक्कर में ही सारी चीजें बदल गई। वैसे भी जब कोई चीज की प्रॉपर्टी दो के बीच में होती है ना, तो बहुत सारी चीजें बदल जाती हैं। मतलब वहां मत जाना जहां मैं ले जाने की कोशिश कर रहा हूं, यहीं रहना। तो सेमीकंडक्टर जो है अपने पास बड़ा ही काम का मटेरियल है, इसकी कंडक्टिविटी जो है ये कंडक्टर से कम होती है मगर इंसुलेटर से ज्यादा होती है। अब जब अपन इसको क्लासिफाई कर रहे हैं मटेरियल को बेस्ड ऑन इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, तो कैसे आप क्लासिफाई कर रहे हो, कैसे आप बताओगे हमको? तो इसके लिए अपन को बनाना पड़ता है Energy Band डायग्राम। जब हम बात करेंगे Energy Band डायग्राम की, तो एक्चुअली में असली Energy Band डायग्राम तो तुमसे छुपा लिया गया है, तुमको तो ऐसे डब्बे बना के दिखा दिए गए हैं, और अपन को भी समझना भी यही है। मतलब Energy Band डायग्राम अगर एक्चुअल वाला देखेंगे तो पता नहीं ऐसा लगेगा जैसे मकड़ी के जाले हैं बहुत सारे, और ये बन कैसे रहा है, ये हो कैसे रहा है। एक्चुअल चीजें वहीं से निकल के आती हैं। मगर हमें अभी फिलहाल अपने exam ओरिएंटेशन के हिसाब से चलना है। किसी दिन पुराने वाला वीडियो देखना बाबा जी का, उसमें बाबा जी ने वो मकड़ी के जाले बनाने की कोशिश करी है। चलिए तो यहां पर बात करते हैं अपन। देखो क्या होता है कि हमारे पास जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं। क्या वो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से बाउंडेड है? जी हां, बिल्कुल बाउंडेड है। और वो इलेक्ट्रॉन जो फ्री है, जो इलेक्ट्रॉन कहीं पर भी जा सकता है, जो न्यूक्लियस से बाउंडेड नहीं है, वो ही इलेक्ट्रॉन कंडक्ट करता है। तो हमारे पास दो तरह के बैंड होते हैं। जैसे कि अगर अपने पास एक रबर है, रबर को अपन दो तीन बार ट्विस्ट कर देते हैं तो अपन क्या बोलने लगते हैं, ये बैंड बन गया, दो तीन लाइंस दिख रही होती हैं अपन को। उसी तरह से जब हम सॉलिड को बनाते हैं तो सॉलिड को बनाने पर क्या होता है कि जो आउटर मोस्ट के इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, वो सब उनके जो ऑर्बिट्स होते हैं ना, पहले अपने पास थोड़े थोड़े अलग अलग थी, एनर्जी डिस्क्रीट थी, फिर वो पास आने लग जाते हैं और वो बैंड बन जाते हैं। तो वैलेंस का मतलब यहां पर यह समझो तुम कि वो इलेक्ट्रॉन जो न्यूक्लियस के साथ बाउंडेड हैं, जो न्यूक्लियस के साथ बंधे हुए हैं, जो फ्री नहीं है, वो जिस बैंड में है वो वैलेंस बैंड है, और वो इलेक्ट्रॉन जो फ्री हो गए, जो कह रहे हैं कि आने दो करंट को, मैं लेके जाऊंगा, चार्ज कैरियर की तरह काम कर रहे हैं, वो जो बैंड है जहां पर इलेक्ट्रॉन पहुंचकर फ्री हो जाता है, उस बैंड को अपन बोलते हैं कंडक्शन बैंड। इस एक्सिस पर आप लेने वाले हो एनर्जी और इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये मेंशन करना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। अगर ये जो हमारे पास गैप है, ये जो वैलेंस बैंड है, वो इलेक्ट्रॉन जो बाउंडेड है न्यूक्लियस के साथ और ये वो फ्री वाले, इनके बीच का जो गैप है इसको अपन बोलते हैं फॉरबिडन एनर्जी गैप। अगर ये गैप सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास है, अगर तुम अपना देखो तो ये गैप थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास ncert के अकॉर्डिंग, बहुत important है Energy Band डायग्राम। सो अगर ये थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा है तो हम कहेंगे कि ये इंसुलेटर है, मतलब कि अब अपन इतनी एनर्जी नहीं दे पा रहे हैं कि वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में जाए। अगर तुमने इंसुलेटर का बना लिया होता ना तो तुम्हारी टीवी में सिग्नल ही नहीं आ रहे होते, फ्लो ही नहीं होता। कैसे फ्लो होगा? इतनी एनर्जी दो, इसका मतलब है पहले टीवी को गर्म करो, गर्म करने के बाद उसको इतनी हीट एनर्जी दो कि यहां से इलेक्ट्रॉन यहां पहुंचे, फिर धीरे धीरे सिग्नल आना स्टार्ट होगा। हाँ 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 क्लियर हो रहा है, क्लियर हो रहा है, थोड़ा और गर्म करो, थोड़ा और गर्म करो। अरे भाई इससे अच्छा है कि ऐसे मटेरियल की तरफ आओ जहां आसानी से काम हो जाए। अगर ये वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे हैं, अगर ओवरलैप कर रहे हैं मतलब कि ये जो गैप है आपके पास वो एनर्जी गैप हो चुका है आपका जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो उसे अपन बोलते हैं कंडक्टर, मतलब कि ये फ्री पास है, ओपन बाउंड्री है, कोई भी यहां पर सरहद नहीं है। जैसे अपन कहते हैं ना एलओसी, यहां कुछ नहीं है, ये इंडिया वाला पाकिस्तान जा सकता है, पाकिस्तान वाला इंडिया आ सकता है, मतलब कि वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन जा सकता है, इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड से वैलेंस बैंड में आ सकता है, कोई गैप नहीं है, फ्री है हम। इसके बाद अगर यहां पर देखें, अगर ये जो बैंड गैप है ये नियरली वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास हो तो उस केस में अपन मतलब रूम टेम्परेचर पर भी इतनी थर्मल एनर्जी दे सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन वैलेंस बैंड से कहां पहुंच जाएगा, कंडक्शन बैंड में पहुंच जाएगा, यानी कि अब वो कंडक्ट कर सकता है, थोड़ी सी एनर्जी अगर उसको मिल जाएगी तो, और जो कि रूम टेम्परेचर पे मिल सकती है। इसीलिए ये जो कैटेगरी है ये इससे थोड़ी सी ज्यादा अच्छी है कंडक्ट करने में, ये सेमीकंडक्टर्स हैं। तो सेमीकंडक्टर्स में Energy Band डायग्राम जो है वो ये बनेगा जिसमें गैप जो होगा वो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास होगा। इन केस ऑफ कंडक्टर दोनों एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन का समुद्र है यहां पर। और अगर अपन देखें इंसुलेटर तो Energy Band डायग्राम में वैलेंस बैंड नीचे, कंडक्शन बैंड ऊपर, और ये जो गैप है ये थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा है, और इसी वजह से।
इसी वजह से ये कभी भी कंडक्ट नहीं करेंगे। Notes नीचे हैं डिस्क्रिप्शन में, बिल्कुल भी इंतजार मत करो कि बाबा जी साइड में हो उसके बाद तुम स्क्रीनशॉट लो, और साथ में नहीं तो पॉज करके वीडियो के Notes बनाते रहो, शॉर्ट Notes में बार-बार इस चीज को बोल रहा हूं। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट आता है, ये जो सारी की सारी डेफिनेशंस मैंने तुमसे कही हैं उनको तुम्हें नोट भी करना है। तुम कहोगे बाबा जी आपने बोल दी एनर्जी बैंड की डेफिनेशन, वैलेंस बैंड की डेफिनेशन, कंडक्शन बैंड की डेफिनेशन, फॉरबिडन एनर्जी गैप की डेफिनेशन, मगर हम लिखें कैसे? तो ये तुम्हारे लिए सारी की सारी डेफिनेशंस मैंने इस पेज पर लिख दी हैं। एक बार इन सारी डेफिनेशनों को रीड कर लोगे तो जो बाबा जी ने बोला है बस वही यहां पर लिखा हुआ है, तुम्हारा काम हो जाएगा। वैसे चांसेस बहुत कम है कि इनकी डेफिनेशंस पूछी जाए, बट Energy Band डायग्राम अगर पूछा और आप सपोर्ट में अगर इनकी डेफिनेशन लिखते हो तो आपका काम हो जाएगा। मैंने कहा ना, हम पढ़ते हैं शॉर्ट में डिटेल, और वो ये है। अब या तो मैं इनको रीड करूं 10 मिनट तक और तुम्हें एक एक चीज दोबारा बोलूं, या फिर मैं समझा दूं और तुमसे कहूं कि अब एक बार बस पढ़ना है। स्मार्ट वर्क इसे कहते हैं। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट अपने पास क्या आता है? नेक्स्ट अपने पास आता है सेमीकंडक्टर। अब सेमीकंडक्टर बेसिकली फोर्टीन्थ ग्रुप का एलिमेंट था। कौन से ग्रुप का एलिमेंट था? Fourteenth. Carbon, silicon, germanium, tin, lead. वैसे तो इसके पीछे मैं तुम्हें कोड भी बता सकता हूं, बट छोड़ दो, भूल जाओ। अभी अपन बात करो सिलिकॉन और जर्मेनियम की, क्योंकि बेसिकली ये दो वो हैं जो सेमीकंडक्टिंग बिहेवियर शो करते हैं। ऑल्दो कार्बन के भी अब हमको मिल गए हैं और आगे जाके हमने बहुत सारे आर्टिफिशियल भी बना लिए, गैलियम आर्सेनाइड भी बना लिया, लेड सल्फाइड भी बना लिया, बट अभी नेचुरल की बात करें तो सिलिकॉन एंड जर्मेनियम। इसके आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? आउटर मोस्ट में होते हैं 4 इलेक्ट्रॉन, सिलिकॉन के भी और जर्मेनियम के भी। फोर्टीन्थ ग्रुप का एलिमेंट है। ये कहता है कि मैं ना तो इलेक्ट्रॉन दूंगा ना ही मैं इलेक्ट्रॉन लूंगा, मैं तो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करूंगा, और इसीलिए कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। बट अगर अपन बात करें यहां पर, अ, टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर की, तो एक होते हैं अपने पास प्योर सेमीकंडक्टर जो फोर्टीन ग्रुप एलिमेंट है, जो मैंने तुम्हें बताया। एक होते हैं थोड़े से उपद्रवी, मतलब कि प्योर सेमीकंडक्टर की कंडक्टिविटी बहुत कम थी, तो मैंने कुछ कुछ किया, जो कि मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि मैंने क्या कुछ कुछ किया। उस कुछ कुछ करने से वो इंट्रिंसिक जो प्योर था वो बन जाएगा इम्प्योर। वैसे तो नाम ही बता रहा है कि इम्प्योर, मतलब कि प्योर वाले में कुछ ना कुछ तो मिलाया होगा तब जाकर क्या बना, इम्प्योर सेमीकंडक्टर यानी एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। तो यहां पर एक चीज क्लियर हो गई, कौन से ग्रुप के एलिमेंट शो करते हैं semiconducting behaviour? Fourteenth, silicon and germanium. Outer most में कितने इलेक्ट्रॉन? 4। कितने बॉन्ड बनाते हैं? 4 बॉन्ड्स बनाते हैं। कौन से बॉन्ड्स बनाते हैं? अपने पास ये कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं। आगे बात करते हैं।
नेक्स्ट अपने पास आता है प्योर सेमीकंडक्टर या Intrinsic Semiconductor. Intrinsic Semiconductor की अगर अपन बात करें तो इसके आउटर मोस्ट में, जैसा मैंने तुमसे कहा, फोर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अगर आउटर मोस्ट में फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं तो हर चीज स्टेबिलिटी चाहती है। मैं भी स्टेबिलिटी चाहता हूं, तुम भी स्टेबिलिटी चाहते हो। तो इसने कहा कि मुझे स्टेबल होने के लिए इनर्ट गैस की तरह होना पड़ेगा, मेरे आउटर मोस्ट में फोर इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। तो ये जो सिलिकॉन है, ये बिल्कुल सेम पेपर में बना सकते हो तुम। ये जो सिलिकॉन है, ये सिलिकॉन के एक इलेक्ट्रॉन इधर है, एक इलेक्ट्रॉन इधर है, एक इलेक्ट्रॉन इधर है, एक इलेक्ट्रॉन इधर है। अब जब ये इसके पास चारों तरफ इलेक्ट्रॉन है तो ये क्या करेगा, ये अगले चार सिलिकॉन से बोलेगा आजा भाई, अपन दोनों भाई भाई बॉन्ड बनाते हैं। तो यहां से एक सिलिकॉन आ गया, यहां से एक सिलिकॉन आ गया, यहां से एक सिलिकॉन आ गया, यहां से एक सिलिकॉन आ गया। अब देखो इस सेंटर वाले सिलिकॉन के पास एट इलेक्ट्रॉन्स हो गए, और ये जो एट इलेक्ट्रॉन्स इसके पास हुए, इसका मतलब है कि ये स्टेबल हो गया। बेसिकली यहां पर मैं तुमको एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। बेसिकली यहां पर जो हाइब्रिडाइजेशन होता है वो होता है sp3, एक एस तीन पी, sp3 hybridisation होता है, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होता है पिरामिड टाइप का। वो तो ऐसा है कि हम लोग इसको प्लेनर बनाकर अपने सहूलियत के लिए, समझने के लिए ऐसा बनाते हैं, अदरवाइज टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होता है इसका। खैर केमिस्ट्री थोड़ी बहुत आती है मुझे, ज्यादा नहीं आती। प्लीज कमेंट में मत बोलना कि बाबा जी केमिस्ट्री की भी ट्वेंटी days Pledge लाओ, क्योंकि वो बाबा जी को आ रही होती तो बाबा जी इतना बोलने ही नहीं देते तुमको, वैसे ही खुद ही पढ़ा रहे होते। जो टॉपिक आते हैं वो बोलोगे तो कभी भी पढ़ा दूंगा, कुछ ही कुछ आते हैं मगर वो। खैर, सो सिलिकॉन की अगर अपन बात करें तो सिलिकॉन के आउटर मोस्ट में अपने पास है एट इलेक्ट्रॉन्स, आठ इलेक्ट्रॉन, और ये प्योर सेमीकंडक्टर था। अब कहानी में एक ट्विस्ट आया, और वो ट्विस्ट क्या आया? वो ट्विस्ट ये आया कि यहां पर जैसे ही आपने टेम्परेचर दिया, क्योंकि ये सब बाउंडेड थे, अगर ये सब बाउंडेड थे तो होगा क्या? होगा ये कि ये तो सब के सब वैलेंस बैंड में थे। अब कंडक्ट कौन करेगा चचा? तो हुआ ये कि जब आपने इसको एनर्जी दी तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स ने अपनी जगह छोड़ दी और यहां पर इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी बन गई। इस वैकेंसी को हमने नाम दिया होल। ये, ये जो हमारे पास वैकेंसी बन रही है यहां पर, ये बेसिकली ये वैकेंसी हमारे पास बन गई होल। और ये जो होल है, ये होल कौन से बैंड में है? ये है वैलेंस बैंड में। अब आप कहोगे कि बाबा जी इसका फायदा क्या हुआ? तो इसका फायदा ये हुआ कि जब इलेक्ट्रॉन यहां पर था, जैसे इलेक्ट्रॉन यहां पर है तो ये न्यूट्रल है, मगर इलेक्ट्रॉन चला गया, मतलब नेगेटिव चार्ज चला गया, तो यहां पे कौन सा चार्ज बचेगा? पॉजिटिव। अब एक बात बताओ कि अगर तुम्हारे एरिया में, तुम्हारे स्कूल में छोड़ो, कॉलेज जब जाने वाले हो तुम लोग, जैसे ही कोई नया एडमिशन आएगा तो तुम ऐसे नहीं देखते हैं वाह आज तो नया लोग आए हैं हमारे यहाँ। तो वैसे ही हालत होती है यहाँ पे। ये होल जो है ना, ये इलेक्ट्रॉन्स को आसपास के इलेक्ट्रॉन्स से बोलता है ओहो कुछ नया है यहाँ, ये पॉजिटिवली चार्ज है और ये आजू बाजू वाले सारे के सारे नेगेटिवली चार्ज हैं। तो ये क्या करेंगे, ये नेगेटिवली चार्ज मतलब इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन्स जो हैं ये इसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं।
जैसे ही इधर अट्रैक्ट होंगे यहां पर क्रिएट हो जाएगा एक होल, फिर अगला इलेक्ट्रॉन यहां अट्रैक्ट होगा, यहां क्रिएट हो जाएगा होल। अब ये किसको फ्लो करवा रहा है? ये इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो करवा रहा है। कौन से बैंड के? वैलेंस बैंड के, जो किसी काम के नहीं थे। ये वैलेंस बैंड में आराम से आराम फरमा रहे थे, मगर हुआ क्या, होल ने कहा ओ भाई तू बैठ नहीं सकता, इधर आ, अट्रैक्ट हो मेरी तरफ, अट्रैक्ट हो तो इलेक्ट्रॉन इधर आ गया, होल उधर चला गया। अब आपके दिमाग में फिर से एक डाउट आएगा कि बाबा जी ऐसा मेटल्स में क्यों नहीं होता? मेटल्स में भी होता है, मगर इतने ज्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन है कि होल बनता है और दूसरा इलेक्ट्रॉन उसको कैप्चर कर लेता है, मतलब उसका एग्जिस्टेंस ही नहीं है। मगर यहां पर एग्जिस्टेंस है क्योंकि बेचारे इक्का दुक्का इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं मार्केट में, तो यहां पर ये जो होल है ये एग्जिस्ट, एग्जिस्ट करेगा। और ये किस बैंड के इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो करवा रहा है? ये फ्लो करवा रहा है वैलेंस बैंड के इलेक्ट्रॉन्स को, इसीलिए होल का एग्जिस्टेंस होता है। इसीलिए दो तरह के चार्ज कैरियर होते हैं सेमीकंडक्टर में, एक होते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन्स, कौन से बैंड में? कंडक्शन बैंड में, और दूसरे होते हैं फ्री होल्स। फ्री मत बोलो बट होल्स बोलो। होल्स कौन से बैंड में? कंडक्शन बैंड में कि वैलेंस में? वैलेंस बैंड में। होल्स कंडक्शन बैंड में नहीं जाते। सो सिंपली वही कहानी को मैंने लिखा हुआ है, semiconductor that are chemically pure, in other words free from impurities, are termed as intrinsic semiconductors. 14 group element shows this behaviour. Silicon and germanium are the mainly two external intrinsic pure semiconductors that we have. हमारे पास ये दोनों ही प्योर सेमीकंडक्टर्स हैं। अब अपन आगे समझें। अभी मुझे लगता है कि तुम्हें होल का जो पूरी कहानी है ना वो अभी दिमाग में घुसी नहीं है, है ना। कमेंट में मेंशन कर देना अगर मैं समझ गया तो। तो अब मैं उसके लिए तुम्हारे लिए एक और चीज समझाने की कोशिश करता हूं। ये जर्मेनियम है, है ना। अब यहां पर आप गौर से देखो, जैसे ही वैकेंसी क्रिएट हो रही है, जैसे ही वैकेंसी क्रिएट हुई, यहां देखो ये वैकेंसी क्रिएट हुई, ये भाग गया, ये भाग गया, ये भाग गया, फट से, मतलब कि यहां से अगर तुम देखना स्टार्ट करो, जैसे ही वैकेंसी क्रिएट हो रही है एक इलेक्ट्रॉन जा रहा है, वैकेंसी क्रिएट हो रही है एक इलेक्ट्रॉन भाग रहा है। तो ये कौन से बैंड का इलेक्ट्रॉन भाग रहा है? ये भाग रहा है आपके वैलेंस बैंड का इलेक्ट्रॉन। क्यों भाग रहा है? क्योंकि वैकेंसी क्रिएट हुई, और इसीलिए ये जो मूवमेंट है तुम्हारे पास, ये होल का मूवमेंट है। ये देखो ये होल भाग गया था, ये तो अपने पास मूवमेंट किसका है? मूवमेंट हो रहा है इलेक्ट्रॉन का, मगर वैलेंस बैंड के, किसकी वजह से? होल्स की वजह से। इसीलिए दो तरह के चार्ज कैरियर हुए, एक हुए फ्री इलेक्ट्रॉन और दूसरे हुए होल।